athingofbeauty जिसे लिखने वाले जॉन कीट्स है, जिनका जन्म 1795 में हुआ था और उनका डेथ हुआ था 1821 में। वह एक ब्रिटिश रोमांटिक पोएट है। इन्होंने सर्जरी में ट्रेनिंग की हुई थी, लेकिन इनका जो इंटरेस्ट था वह पोएट्री पे था। athingofbeauty उन्हीं के द्वारा लिखी गई पोएम इंडिमियन आ पोएटिक रोमांस जो कि पब्लिश हुआ था 1818 में, उसी पे बेस्ड है। इंडिमियन एक ग्रीक लेजेंड पे आधारित एक कहानी है जिसमें एक बहुत ही सुंदर चरवाहा जो है वह माउंट लैटमस में रहता है और उसे सिंथिया जो कि चंद्र देवी है उसका सपना आता है और वह जो है वह जंगल में और पहाड़ों में इधर से उधर घूमता है। तो यह हो गया हमारा बेसिक इंट्रोडक्शन। अब चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की poem. athingofbeauty is a joy forever, its loveliness increases. जितनी भी चीज़ की सुंदरता है वह दिन प्रतिदिन बढ़ती जाती है। It will never pass into nothingness, इसकी सुंदरता कभी भी खत्म नहीं होगी। But will keep a bower quiet for us, लेकिन हमारे लिए क्या बनाएगी? पेड़ की छाँव बनाएगी। दुनिया में जितनी भी सुंदर चीज़ें हैं उनका हमारे ज़िंदगी में कुछ ना कुछ महत्व होता है, इंपॉर्टेंस होता है और वह हमारे लिए कभी भी बेकार नहीं जाती। तो यहाँ पे भी यही बात बोला गया है कि सुंदरता क्या बनाएगी? हमारे लिए पेड़ की छाँव बनाएगी। And a sleep full of sweet dreams and a health and a quiet breathing, और वहाँ पे हमें एक अच्छी नींद आएगी, सपने आएँगे, हमारा स्वास्थ्य बनेगा और हम अच्छे तरीके से सांस लेंगे। Therefore on every morrow are we wreathing a flower band to bind us to the earth, और इसलिए हम लोग जो है वह दिन प्रतिदिन अपने आप को एक गुलाब के गुलदस्ते की तरह पृथ्वी के साथ लपेट रहे। स्पाइट ऑफ डिस्पॉन्डेंस, मतलब हमारे पास उदासी भी है, ऑफ द इनह्यूमन्स मतलब निर्दय लोगों की उदासी भी है, डर्थ ऑफ नोबल नेचर्स अच्छे अच्छे लोगों की कमी भी है, ऑफ द ग्लूमी डेज हमारे पास बुरे समय भी है, of all the unhealthy and over darking ways, और हम लोग जो है अपने बुरे समय को ख़त्म करने के लिए अलग-अलग बुरे तरीके अपनाते हैं। मेड फॉर आवर सर्चिंग, मतलब हमारे ज़िंदगी में अगर बुरा समय चल रहा होता है तो हम उस बुरे समय से निकलने के लिए बुरे बुरे तरीके अपनाते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक होता है। Yes, in spite of all some shapes of beauty moves away the pall. हाँ, इन सारे के सारे दुखों के होने के बावजूद भी जो है वह कुछ सुंदरता जो है वह हमारी उदासी को ख़त्म करती है। इसे हम एक तरीके से मान लेते हैं कि अगर हमारा दिन बुरा जाता है और अगर उस बुरे दिन में हमारे साथ किसी भी तरह की अच्छाई हो जाती है, हमारे साथ अच्छा होता है, तो हम बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। तो यहाँ पे भी वही बात बोली गई है कि दुनिया भर में बुराई होने के कारण भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमें खुश करती है। फ्रॉम आवर डार्क स्पिरिट्स, और हमारे शरीर में जितने भी बुराई है उस बुराई को हटाती है। Such the sun, the moon, trees old and young, sprouting a shady wounds for simple sheep and such as daffodils.
अब हमारी ज़िंदगी से बुराई को क्या हटाती है? तो सूरज, चाँद, पुराने पेड़ पौधे, नए पेड़ पौधे, पुराने पेड़ पौधे और नए पेड़ पौधे जो है वह अपने डाली को फैलाती है और आशीर्वाद देती है भेड़ों को। And such as daffodils with green world they live in, और डैफोडल्स को जो कि एक हरे दुनिया में रहती है। मतलब यहाँ पे बोला जा रहा है कि सूरज, चाँद, पेड़ पौधे वो क्या करते हैं, वो भेड़ों के लिए जगह देते हैं। साथ ही साथ डैफोडल्स जो है वह हरे भरे क्षेत्र में रहते हैं और इन चीज़ों को देख करके हमें खुशी का अनुभव होता है। And clear rills that for themselves a cooling covert make giants the hot season the mid forest break. और क्या है, जो झरना जो है वह उन लोगों के लिए क्या है, एक तरह का खजाना है जो कि गर्मी के मौसम में भी उन्हें ठंडक देती है जंगल के बीचों बीच। Rich with a sprinkling of fair musk rose blooms, और वहाँ पे क्या होते हैं, सफ़ेद रंग के गुलाब होते हैं जो कि खिले हुए होते हैं। And such too is the grandeur of the dooms, और बर्बादी भी जो है वह महान होती है, क्योंकि अगर किसी भी चीज़ की बर्बादी होती है तो उसका अंत होता है, और अगर किसी चीज़ का अंत होता है तो अंत के साथ किसी भी चीज़ का आरंभ होता है। तो यहाँ पे बर्बादी को भी महान बताया जा रहा है। We have imagined for the mighty dead all lovely tales we have heard or read. हम लोगों ने महान महान लोगों के मौत के बारे में भी इमेजिन किया है, जिसकी कहानियाँ हम लोगों ने या तो पढ़ी है या फिर सुनी है। And endless fountains of immortal drink pouring unto us from the heaven brink, और स्वर्ग के किनारे से जो है वह एक अनंत काल तक गिरने वाला झरना गिर रहा है, जिससे हमें जो है वह पानी मिल रहा है जो हमें क्या कर देंगे, अमर कर देंगे। तो इस पोयम में जो है वह पोएट ने जो है वह दुनिया भर में जितनी भी चीज़ें हैं सब की सुंदरता के बारे में बताया है। साथ ही साथ इस बारे में भी बताया है कि अगर मनुष्य में किसी भी तरह की दुख पीड़ा होती है तो वह जो है अगर उसे खुशी दे दी जाती है तो उसकी जितनी भी पीड़ा है, जितना भी दुख है, सब खत्म हो जाता है। तो हमारी आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास में।